आप तस्विर देखरें सिब जनतावाज भारत पर भारी से अति भारी बारीस के चलते कई सारी जगह पर जल भराव की तस्विर सामने आई है वल्चाड जिले की बात करें तो वल्चाड जिले के वापी में चार गंटे के अंदर 6 इंच जितनी बारिस गीरी है 150 इमें जितनी बारिस गिरने से कई सारे इलाके में वापी इस्तार में जल भराव की तस्विर सामने आई है आपने देखा वापी का अंडर पास जहां पानी बजका जल भराव हो गया था और उसके चलते उसको बंद किया गया है और ये हर्या उस्पिटल से जो सूरिया सोसाइटी से लेके तो राज रेसिडनेंसी की ओर जाता है ये सड़क जहां पर भी जल भराव की तस्वीर सामने आई है जहां पर लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है पहली बारिस में बहुत सारा जो बारिस पानी गीरा वापी में 40 इंच के करीब वातब जो है जल भराव की तस्वीर सामने नहीं आई लेकिन ये एक साथ में 4 गंटे में 6 इंच जितनी बारिस गीरी उसमें जल भराव की तस्वीरे वापी इलाके में कई जगसे देखने मिल र प्रिकत का सामना करना पड़ना है और जल भराव की तस्वीरे सामने आई है यह तस्वीरे है वापी इलाके की जहां पर भारी बारी इसके चलते कई सारी जगा पर जल भराव की तस्वीरे सामने आई है कि इस प्रकार की परिस्तिती यह देखे आप पूर्य टू इलर का जो टायर है वह पूरा डुबावाण नजल आ रहा है उससे जल्दी जाने की जो जहमत उठाने पड़ती है इस पतार की वो निकल रहे हैं ये देखे कैसा जल बह रहा हूँ इस पतार की तस्वीर सामने आई है एक हो रिविलर जो है उसको भी जाने के लिए दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है ये सेवी तस्वीर ये जादा तर ये जो तस्वीर हम आपको बता रहा है ये वापी के राज रेसेडेंसी और सूर्या सोसाइटी के और की तस्वीर है जहां पर जल भराव की तस्वीर सामने आई है और आप तस्वीर देखरे सिफ जनतावास भारत पते किस प्रकार देखे रिक्षा किस प्रकार परिस्तिती को समधने की बजाए जलद जाने की लए में जो इस प्रकार की जो क्रोस करते हैं शड़क को पास कर निकलते हैं तो दिक्कत का सामना करना करना पड़ता है यह चला विस्तार की वापी के चला इलाके की जो तस्वीर है जहां पर सडकों पर पानी ही पानी हो गया था है यह पूरी तस्वीर दाबेल से सोमनात तक इसी प्रकार की है जो वापी का चला इलाका है जहां से लेकर दमन के सोमनात से पूरा जल बलाओ का लोगों को सडक पर स सामना करना पड़ा यह तस्वीर है गुंजन इलाकी की जहां पर भारी बारिस के चलते कई सारा जल भराव का जो है अंदेशा जताया जा रहा था इस प्रकार की तस्वीर भी सामने आ रही है यह गुंजन इलाकी की तस्वीर है जहां पर पूरा सड़क जल मगनजेशा जमानो यह नदी है इस प्रकार की तस्वीर सामने आई है यह गुंजन इलाके की है वापी के गुंजन इलाके की जहां पर भारी बारी इसके चलते जल भराव की तस्वीर सामने आई है देखे गुपने के उपर तक पानी नजर आ रहा है गुंजन इलाके में कई सारे दुकानों में भी पानी भरने की तस्वीर सामने आई है यह गुंजन इलाका है ज्यादा तर यहां पर जो है पानी भरावा नजर आ रहा है यह तस्वीर आप देखे रहे सिप जनतावाज भारत पर एक इस प्रकार की परिस्तिती है वापी में चार गुंटे में चेंज जितनी बारिस गिनने से दिकत का सामना करना पड़ रहा है लोगों को और कई सारी जगपर जल भराव की तस्वीर सामने आई है यह देखे घुटने के उपर तक पानी है गुंजन इलाके में और कई सारी दुकानों में भी पानी भरा और कई सारा पर जल जमाव की तस्वीर सामने आई है किस प्रकार जल भराव के चलते लोगों को दिकत का सामना करना पड़ता है कहीं जगों पर गड़े गीरे है तो इस जल भराव के चलते पता नहीं चलता है इसके लिए लोगों को परेशाने भी उठानी पड़ रही है यह तस्वीर है आपको हम बता रहे हैं वापि के चल्ला इलाके की जहां पर जल भराओ की तस्वीर सामने आई है वापि के चल्ला से लेके तो दाबेल सुमना तक शड़कों पर पानी नजर आ रहा इसा प्रकार की तस्वीर भारी-बार इसके चलते देखने मिली है और यह तस्वीर हम आपको बता रहा है आपको exclusive highway no.48 जो है मुंबे से अंदाबाद की और जाने वाला highway जहां पर highway पर भी जल बराओ की तस्वीर सामने आई है उसके चलते लंबा जाम नजा रहा है ट्राफिक नजा रहा है उसका कारण है के जल बराओ के चलते सडक पर highway पर उसके चलते सबल के जाना परता है कहां गड़े है या किस प्रकार की परिस्तिती है जानकारी नहीं होने के कारण स्लो जाती है सबी गाडिया इसके चलते जो है जल बराओ के चलते हैं ट्राफिक जाम हो गया है यह हाइवे नमबर 48 की है मुझे से अमदाबाद के जाने वाले हाइवे अतिवेस्थ हाइवे रहता है इस प्रकार की तस्वीर है देखिए आप सिर्फ जनतावास भारत पर की हाइवे पर सडक पर जो है जल भराव की तस्वीर सामने आई ह और आप तस्वीर देखिए देखिए सिर्फ जनतावास भारत पर की किस प्रकार की परिश्थिती है यह एक्स्क्लीजिव तस्वीर है वापी अंडर पास में इतना सारा जल भराव होने के बाद भी यहां से कार को क्रोश करने की कोशिश कियो और उसमें बूरे रीच से फस से वो नजर आ रहे हैं तस्वीर में यह वापी अंडर पास की तस्वीर है जहां पर कार फसी है और उसका रेस्क्यू किया जा रहा है आप तस्वीर देखिए सिर्फ जनतावास भारत पर की इतना जल भरा होने के बावजूद यहां से कार निकालने की